आप सोच रहे हैं कि एकदम से वो कागज़ की पोटली लाएंगे, कागज़ किताब लाएंगे और उसमें आग लगा देंगे, जिस दिन आग लगाएंगे उस दिन हम अभियान शुरू करेंगे। अरे महाराज, आपके जो संविधान जो है वो कागज़ की किताब में नहीं है। कागज़ की किताब तो आप कितनी भी छाप लोगे, लेकिन जो किताबों में जो लिखा हुआ है, जो बातें हैं, उनकी जो मानना हो रही है, अवमानना हो रही है, उनका क्या हो रहा है, वो संविधान है। आज देखिए कितने शूद्र हैं जिनके पास आज प्लॉट पड़ा हुआ है, लेकिन वो उसको बना नहीं सकते हैं। आज बनाएंगे जब ना उस प्लॉट को, जब वो खाने का पहले इंतजाम कर लें, खाने के अलावा जो उनके पास पैसा बचेगा तब उनका प्लॉट बनेगा। कि धीरेंद्र शास्त्री जी अगर रामचरित मानस को, गीता को, रामायण को, महाभारत को, इनको अगर राष्ट्रीय धर्म ग्रंथ घोषित कराना चाहते हैं तो हमें कोई आपत्ति नहीं है, इन्हें भी आपत्ति नहीं होनी चाहिए। एक बार धम्म पद लेके घूम जाओ, एक बार बुद्ध धम्मा लेके घूम जाओ पूरे देश में, हो सकता है कि जब इनके धर्म ग्रंथ फेल हो जाएं तो कम से कम परम पूज्य बाबा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बुद्ध के सिद्धांत इस देश में एप्लीकेबल हो जाएं और इस देश का भला हो जाए। लेकिन सबसे पहले ये बताने का काम करें कि उसमें जो है ऐसे कौन से राष्ट्रीय गुण हैं जिससे कि राष्ट्रीयता उसको मिलनी चाहिए, यानी कि राष्ट्रीय ग्रंथ उसको घोषित करना चाहिए, है ना। तो अगर किसी भी धर्म ग्रंथ को अगर हमें राष्ट्रीय धर्म ग्रंथ घोषित करना है तो उसके क्या-क्या मापदंड होने चाहिए, पहले इस बात की जांच करनी चाहिए। उसका पहला मापदंड तो ये होना चाहिए कि उसके सिद्धांत ऐसे हों जिसको उस देश का कोई भी व्यक्ति, कोई भी नागरिक उसको जो है नकार ना सके। नहीं, विज्ञान से विश्वास उठ गया है ऐसा नहीं है, लेकिन अभी विज्ञान में विश्वास।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NB news 24X7 Neelam Baudh के साथ। साथियों, कल जिस तरह से हम देख रहे हैं कि पूरा भारत देश गणतंत्र दिवस को सेलिब्रेट करने की तैयारी कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि जो गणतंत्र दिवस है उसके बीच में एक बहुत बड़ा बवाल धीरेंद्र शास्त्री ने भी खड़ा कर दिया है, क्योंकि अभी धीरेंद्र शास्त्री ने एक स्टेटमेंट दिया कि जिस दिन रामचरितमानस जो ग्रंथ है उसको राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित कर दिया जाएगा, उस दिन भारत देश हिंदू राष्ट्र घोषित हो जाएगा। और इसी विषय पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ में एडवोकेट जय भीम प्रकाश जी, उन्हीं से जानना चाहूँगी, सर देश संविधान से चले या हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार चले?
देखिए नीलम जी, सीधी सी बात है कि अगर धर्म ग्रंथों में इतनी ताकत होती तो इस देश में संविधान को लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ती। जब उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हो गया था, उसके बाद 1950 को संविधान लागू हुआ है। इस दौरान जो है, और जब आज़ाद हुआ भारत जो है, तो नेहरू जी, गांधी जी, पटेल जी जो हैं किसी संविधान विशेषज्ञ को ढूंढ रहे थे। अगर इन धर्म ग्रंथों में इतनी ही विशेषता होती या जरा सी भी क्षमता होती कि इस देश को चला सकते, तो उस टाइम पे ये लोग बाहर विदेशों में जा जाकर जो है संविधान विशेषज्ञ नहीं ढूंढते। तो इससे जाहिर होता है कि ये देश या कोई भी देश कभी भी किसी धर्म ग्रंथ से नहीं चल सकता, बल्कि चल सकता है तो सिर्फ और सिर्फ उस देश के संविधान से चल सकता है, क्योंकि उस देश के संविधान में वहाँ के नागरिकों के लिए जो वर्तमान परिस्थितियाँ होती हैं उनके अनुकूल नियम कायदे कानून उसमें लिखे होते हैं, जिसके ज़रिए जो है वो अपनी ज़िंदगी का जीवन निर्वाह करते हैं।
जी सर, जिस तरह से जो देवकीनंदन ठाकुर है, लगातार हमने देखा विवादों में बने रहते, कभी एस सी एक्ट को लेकर स्टेटमेंट देते, कभी आरक्षण को लेकर स्टेटमेंट देते, और अभी वर्तमान में जिस तरह से धीरेंद्र शास्त्री का जो मामला आया और जिसने तूल पकड़ी, तो उसमें जो देवकीनंदन ठाकुर है उन्होंने उनके समर्थन में ये कहा है कि जो धीरेंद्र शास्त्री जी कहते हैं आखिर उसमें गलत क्या है, अंधविश्वास कहाँ है, ये तो सनातनियों का विश्वास है, तो इस पर क्या कहेंगे सर?
देखिए नीलम जी, अंधविश्वास क्या है और विश्वास क्या है, इसमें कोई व्यक्ति अपनी तरफ से बनाकर बोल दे कि भैया ये विश्वास है, मैं इसको विश्वास मानता हूँ। अब हिंदुओं में एक प्रॉब्लम है, हिंदुओं में मानने की प्रथा है, हिंदुओं में जानने की प्रथा नहीं है। ये बड़ी एक भारी समस्या है। वहाँ पर आप देखेंगे उस प्रक्रिया में, उस परंपरा में जिसे सनातनी परंपरा कहते हैं, वहाँ पर जो लोगों का जो दिमागी विकास है वो अवरुद्ध हुआ पड़ा है। आप किसी भी आ, किसी को कहो भाई ये गधा है तो उसको वो गधा मान लेगा, बशर्ते कि उस आदमी के पीछे कुछ ना कुछ धार्मिक कारण जुड़े हों। जैसे कि ये जो आ, कौन सा है, ये 26 साल का लड़का जो है, धीरेंद्र शास्त्री जो है, इसने अभी इसे चमत्कार करता है या नहीं करता है इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन लोगों का एक विश्वास है, लोगों का विश्वास है कि चमत्कार होते हैं। जब तक ये जो दिमाग में जो कीड़ा घुसा हुआ है, ये प्रॉब्लम दिमाग में जो घुसी हुई है कि चमत्कार होते हैं, जब तक ये प्रॉब्लम नहीं निकलेगी, जब तक लोग जो हैं ऐसे 26 साल के, या फिर आसाराम बापू हुआ, या वो जो राम रहीम हो गया, रामपाल हो गया, तो ये ऐसे बाबा बनते रहेंगे और ऐसे बाबाओं की दुकान चलती रहेगी, क्योंकि ऐसे बाबाओं की दुकान चलने का सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है, वो है चमत्कारों में विश्वास होना। और चमत्कार का मतलब सिर्फ यही है कि लोग जो हैं अपने परिश्रम पर विश्वास नहीं करते हैं, चमत्कारों पर विश्वास करते हैं। वे चाहते हैं कि घर में रजाई ओढ़ कर सोते रहें और उनके घर में जो है धन की वर्षा होती रहे।
क्या सर विज्ञान से लोगों का विश्वास उठ गया है?
नहीं, विज्ञान से विश्वास उठ गया है ऐसा नहीं है, लेकिन अभी विज्ञान में विश्वास आया ही नहीं है। जो लोग चमत्कारों में विश्वास करते हैं तो ये पूरी तरह से मानना चाहिए कि उनका विश्वास अभी विज्ञान पे आया ही नहीं है। जिस दिन विश्वास विज्ञान पर आ जाएगा उस दिन उनके दिमाग से चमत्कार बिल्कुल निकल जाएगा, और जिस दिन चमत्कार निकल जाएगा दिमाग से उस दिन वे लोग परिश्रमी हो जाएंगे, अपने ऊपर भरोसा करने वाले हो जाएंगे और वे स्वयं से स्वयं से इनिशिएटिव लेते हुए हर काम को करने का प्रयास करेंगे, नई नई खोजें होने लगेंगी। इस देश में आप देखेंगे कि अधिकतर जितने भी पेटेंट हैं वो अमेरिका के नाम पर हैं। अमेरिका है, जापान है। जब भी आप आविष्कारों की बात करेंगे, नई नई तकनीकों की खोज की बात करेंगे, तो भारत का नाम वहाँ पे कहीं नहीं आता है। भारत का नाम अगर पूरे विश्व में कभी भी आता है तो वो बुद्ध के युग का नाम आता है। बुद्ध का युग, जब बुद्ध ने जो है पूरी दुनिया में वह प्रकाश फैलाया, जिससे कि बुद्ध ने ये दुनिया को बताने में सफलता हासिल की कि व्यक्ति जो है जन्म क्यों लेता है और मरता क्यों है। ये जो पहेली थी बहुत बड़ी, ये सुलझाने का काम बुद्ध ने किया। व्यक्ति के जीवन में दुख कहाँ से आते हैं और दुखों का अंत कहाँ से, कैसे हो सकता है, ये बताने का काम जो पहली बार बुद्ध ने किया। इसलिए बुद्ध को जो है पूरी दुनिया आज ज्ञान के प्रतीक के रूप में देख रही है। और जो आज पूरी दुनिया युद्ध के युद्ध की जो बारूद है उसकी ढेर पे बैठी हुई है, तो शांति को चाह रही है, तो शांति की जब भी बात होती है तो वो बुद्ध की तरफ ही निगाह करते हैं।
सर, आप बुद्ध की बात करें, लेकिन जिस तरह से बिहार में शिक्षा मंत्री का जो बयान आया उसके बाद हमने देखा कि तमाम भारतीय जनता पार्टी की जो महिला विंग है वो रोड पर निकल कर आती हैं और वो लगातार मंत्री के मुर्दाबाद के नारे लगाती है और ये कहती नजर आती हैं कि जो रामचरित मानस है वो हमारा बहुत ही पवित्र ग्रंथ है और इसको राष्ट्रीयता मिलनी चाहिए। सर, इस पर क्या कहना है?
हाँ, राष्ट्रीयता मिलनी चाहिए, लेकिन सबसे पहले ये बताने का काम करें कि उसमें जो है ऐसे कौन से राष्ट्रीय गुण हैं जिससे कि राष्ट्रीयता उसको मिलनी चाहिए, यानी कि राष्ट्रीय ग्रंथ उसको घोषित करना चाहिए, है ना। तो अगर किसी भी धर्म ग्रंथ को अगर हमें राष्ट्रीय धर्म ग्रंथ घोषित करना है तो उसके क्या-क्या मापदंड होने चाहिए, पहले इस बात की जांच करनी चाहिए। उसका पहला मापदंड तो ये होना चाहिए कि उसके सिद्धांत ऐसे हों जिसको उस देश का कोई भी व्यक्ति, कोई भी नागरिक उसको जो है नकार ना सके। जैसे कि बुद्ध के सिद्धांत हैं, बुद्ध के सिद्धांत हैं ना ही वेरेन वेराने समंत दाचनंग अवेरेन चय समंती एस धमो सनातनो, यानी कि वैर से कभी वैर शांत नहीं होता, अवैर से ही वैर शांत होता है। इस कथन को बुद्ध के पूरी दुनिया में कोई व्यक्ति नहीं नकार सकता। पूरी दुनिया के लिए ये धार्मिक ग्रंथ बन सकता है, पूरी दुनिया का ये जो इंटरनेशनल ग्रंथ बन सकता है। लेकिन रामचरितमानस में आप देखिए, रामचरितमानस में जब ये चौपाई कहती है कि ढोल गवार पशु शूद्र और नारी ये ताड़न के अधिकारी, जब ये चौपाई ये कहती है तो इसमें सबसे पहला जो विरोध आता है वो स्त्रियां करेंगी। सबसे पहले उसको जो है ऐसी स्त्रियां जागृत हो जाएंगी, ये समझ जाएंगी, जान जाएंगी कि ये जो ग्रंथ है ये हमारा अपमान कर रहा है, तो सबसे पहले वो आग लगाने का काम उसमें स्त्रियां करेंगी। उसके बाद जो है शूद्र खड़े हो जाएंगे, फिर कुछ गवार जिनको कह रहे हैं ये तुलसीदास जी, पता नहीं वो गवार हैं भी या नहीं, हो सकता है वो बुद्धिमान हो, हो सकता है बुद्धिमान हो जाएं, तो वो भी उसमें आग लगाने का काम करेंगे। बाकी ढोल और पशु से तो कोई लेना देना है ही नहीं। तो इस तरह से अगर एक एक चौपाई को उठा के देखा जाए, जैसे कि एक और चौपाई है उसमें विप्र पूजे गुणही गुणहीना और शूद्र ना पूजिए गुण प्रवीणा, कि जितना भी चाहे कितना भी बड़ा विद्वान पंडित क्यों ना हो, चाहे उसने वेद शास्त्र पढ़े हो शूद्र ने, लेकिन उसकी पूजा कभी मत कीजिए। और चाहे ब्राह्मण कितना भी निकम्मा हो और गधा हो, उसकी पूजा कीजिए। तो जब इस चौपाई पे आएंगे तो इस चौपाई पर भी इस देश का कोई भी नागरिक तैयार नहीं होगा। तो राष्ट्रीयता तो मिलनी चाहिए, हम कब मना कर रहे हैं। आप पहले जो है एक सर्वे तो कराइए, पूरे देश में इस ग्रंथ को लेके घूमिए और हर व्यक्ति से पूछिए। उसको पहले तो पढ़ना पड़ेगा व्यक्ति को, जिससे आप सर्वे करेंगे उस व्यक्ति को वो धर्म ग्रंथ पढ़ना पड़ेगा, उसको चेक करना पड़ेगा कहीं इसमें मेरे खिलाफ कुछ बात तो नहीं है, तब तो उसको राष्ट्रीयता मिल जाएगी। अब संविधान को लेके जो है ये धीरेंद्र शास्त्री जी पूरे देश में घूमे, हिंदुओं में घूमे, मुसलमानों में घूमे, ईसाइयों में घूमे और उसको पढ़ाएं कि देखो भाई इसमें कोई आपके खिलाफ तो बात नहीं लिखी हुई है, तो उसको तो राष्ट्रीयता मिली हुई है और संविधान से चलना है देश जो है। तो सीधी सी बात है, हम कब मना कर रहे हैं, आप इसको राष्ट्रीय धर्म ग्रंथ घोषित कीजिए, लेकिन जो उसका मापदंड है कि यह किसी भी देश के किसी भी नागरिक के खिलाफ इसमें कोई बात नहीं होनी चाहिए और इसको जो है हर एक व्यक्ति मान्यता दे, तभी इसको राष्ट्रीय धर्म ग्रंथ। और एक और बात कहूँगा नीलम जी मैं, कि धीरेंद्र शास्त्री जी अगर रामचरित मानस को, गीता को, रामायण को, महाभारत को, इनको अगर राष्ट्रीय धर्म घोषित कराना धर्म ग्रंथ घोषित कराना चाहते हैं तो हमें कोई आपत्ति नहीं है। इन्हें भी आपत्ति नहीं होनी चाहिए। एक बार धम्म पद लेके घूम जाओ, एक बार बुद्ध धम्मा लेके घूम जाओ पूरे देश में। हो सकता है कि जब इनके धर्म ग्रंथ फेल हो जाएं तो कम से कम परम पूज्य बाबा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बुद्ध के सिद्धांत इस देश में एप्लीकेबल हो जाएं और इस देश का भला हो जाए।
जी सर, एक बात और जानना चाहूँगी, जिस तरह से लगातार, खासकर मैं मेन मीडिया की बात करूँगी, हम पिछले चार पाँच दिनों से देख रहे हैं धीरेंद्र शास्त्री धीरेंद्र शास्त्री मुद्दा मतलब इस तरह से उछाला जा रहा है जैसे पता नहीं देश में कितना बड़ा बवाल आ गया है। लेकिन कहीं ना कहीं जब हम बे, बेरोजगारी की बात करते हैं, शिक्षा की बात करते हैं, अच्छे स्वास्थ्य की बात करते हैं, अच्छे अस्पतालों की बात करते हैं, तो उन मुद्दों को लेकर मेन स्ट्रीम मीडिया चर्चा करती नजर नहीं आती, ऐसा क्यों?
देखिए नीलम जी, फिलहाल जो मैं वर्तमान राजनीतिक परिस्थितियां देश की देख रहा हूं, उसमें मैं ये देख पा रहा हूं कि महंगाई जो है बदस्तूर जारी है और बड़ी बेशर्माई से जारी है। किसी को भी इस देश की सरकार में बैठे हुए किसी भी नुमाइंदे को जरा सी भी शर्म और लिहाज नहीं है कि वो महंगाई पर जो है दिन ब दिन जो बढ़ाए जा रहे हैं उसको घटाने के बजाय। अब ये जो महंगाई बढ़ा रहे हैं, इसके पीछे मुझे जो षड्यंत्र नजर आ रहा है वो ये है कि इस महंगाई से सिर्फ एक ही वर्ग जो है वो ग्रस्त होने वाला है, वो है शूद्र समाज। इनका जो षड्यंत्र है वो ये है कि महंगाई बढ़ाओ और जो ये लोग जो है जिस आर्थिक स्थिति की संपन्नता के कारण ये जो क्या नाम है आज उठ गए हैं, आंदोलन कर रहे हैं, आवाज़ उठा रहे हैं, नौकरियां इनको मिल गई हैं, तो जो आर्थिक संपन्नता है वो महंगाई से तोड़ी जा सकती है। जब इनके पास आज देखिए कितने शूद्र हैं जिनके पास आज प्लॉट पड़ा हुआ है लेकिन वो उसको बना नहीं सकते हैं। आज बनाएंगे जब ना उस प्लॉट को, जब वो खाने का पहले इंतजाम कर लें, खाने के अलावा जो उनके पास पैसा बचेगा तब उनका प्लॉट बनेगा। आज कितने घर आप देख लीजिए, अपने आसपास देख लीजिए कि उनके पास जो है किसी के पास पचास गज का प्लॉट है, किसी पच्चीस का प्लॉट है, किसी सौ गज का प्लॉट है, लेकिन उसमें झोपड़ी सी पड़ी हुई है, उसका जो महल नहीं बन पा रहा है। वहीं दूसरी तरफ आप देखिए ब्राह्मण, बनिए, क्षत्रिय, ये जो तीन वर्ग हैं ऊपर के, इनके पास किसी चीज़ की दिक्कत नहीं है। तो महंगाई से इन ऊपर के तीन वर्गों को कोई भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। इसीलिए तो जब आप चुनाव में घूम रही थी तो आप सुन रही थी लोगों के मुँह से, कुछ बेतुके लोगों के मुँह से कि चाहे सड़कें उखाड़ दो, चाहे महंगाई कितनी भी कर दो, जो हिंदू होगा हिंदू के हिंदुत्व के नाम पे वोट देगा बीजेपी को। तो ये वो वाला जो षड्यंत्र है साफ साफ दिखाई दे रहा है कि इस देश में इस वर्ग को जो किसी तरह से आवाज़ उठाने लायक बन गया है, सड़क पर आने लायक बन गया है, अपने अधिकारों के लिए आज आंदोलन करने लगा है, तो उसकी कमर तोड़ दो, वो अपनी रोजी रोटी कमाने में, अपनी भूख मिटाने में ही व्यस्त हो जाए, तो झोपड़ी तो वो बाद में बनाएगा, इसी से लड़ता रह जाएगा।
जी सर, जाते जाते आखिरी सवाल लेना चाहूँगी, डॉक्टर अंबेडकर ने जिस गणतंत्र भारत की स्थापना की थी और जिसकी एक परिकल्पना की थी और एक सपना संजोया था, क्या आज वो सपना या वो परिकल्पना चरितार्थ होती नजर आ रही है?
बिल्कुल भी नहीं हो रही है नीलम जी। आप देखेंगे कि मतलब जो गणतंत्र, लोकतंत्र, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष जितने भी शब्द जो हैं संविधान में लाए गए हैं, लिखे गए हैं, अडॉप्ट किए गए हैं। आज की जो वर्तमान सरकार है उसकी नीतियां अगर आप उठा के देखेंगी तो उसकी नीतियों में आपको वो संविधान कहीं नज़र नहीं आएगा। आज की उनकी नीतियों में वो मनुस्मृति, रामचरितमानस, रामायण यही नज़र आएगा। तो जो लोग कह रहे हैं कि जिस दिन संविधान को हाथ लगाया हम उनके हाथ काट देंगे, तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि संविधान को उनको हाथ लगाने की जरूरत नहीं है। आप संविधान किसको मान रहे हैं? आप संविधान मान रहे हैं उस कागज़ की पोटली को। कागज़ की पोटली संविधान नहीं है, बल्कि उस कागज़ की पोटली के अंदर जो सिद्धांत लिखे गए हैं उन सिद्धांतों का जो अमल नहीं हो रहा है वो संविधान की अवमानना है। और संविधान की अवमानना शुरू हो चुकी है, संविधान को ख़त्म किया जाना शुरू हो चुका है। आप सोच रहे हैं कि एकदम से वो कागज़ की पोटली लाएंगे, कागज़ किताब लाएंगे और उसमें आग लगा देंगे, जिस दिन आग लगाएंगे उस दिन हम अभियान शुरू करेंगे। अरे महाराज, आपके जो संविधान जो है वो कागज़ की किताब में नहीं है। कागज़ की किताब तो आप कितनी भी छाप लोगे, लेकिन जो किताबों में जो लिखा हुआ है, जो बातें हैं, उनकी जो मानना हो रही है, अवमानना हो रही है, उनका क्या हो रहा है, वो संविधान है। आप उस पर गौर कीजिए। तो नीलम जी, इस तरह से अगर देखें तो गणतंत्र तो आप भूल जाइए। गणतंत्र का मतलब होता है जहाँ पर सभी लोग मिलकर फैसला लें। जैसे कि हम बुद्ध धम्मा में पढ़ते हैं, जो शाक्य गणराज्य था, होता था, शाक्य संघ हुआ करता था, उसमें चाहे वो सेनापति हो चाहे वो राजा हो, सब लोग मिलकर जो है एक जगह बैठते थे और एक जगह जो है बहुमत के आधार पर फैसला लिया करते थे। वो गणतंत्र था। आज लोकतंत्र है। लोकतंत्र में ये होता है कि लोकतंत्र में लोग जो है अपने प्रतिनिधियों को चुन लेते हैं पाँच साल के लिए, और फिर वो प्रतिनिधि जो है उस जनता के आधार पर जो है अपने फैसले लेते हैं। फिर पाँच साल बाद फिर उस जनता को अधिकार मिल जाता है। तो ना तो इस देश में लोकतंत्र जीवित है, ना इस देश में गणतंत्र जीवित है। जो लोकतंत्र के नाते जो वोट का अधिकार जो इस देश की जनता को मिला था, उस वोट को जो है ये मीडिया के माध्यम से, पूंजीपतियों के माध्यम से, दबंगों के माध्यम से, नाना प्रकार के येन केन प्रकार प्रकारेण जो है ये लोग जो है अपने पक्ष में वो मत डलवा लेते हैं, उनसे बहलाकर फुसलाकर इस तरह से इस देश में उनके मत का उनके ही विरुद्ध प्रयोग किया जा रहा है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर आज की इस महत्वपूर्ण चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए। और बिल्कुल साथियों, जिस तरह से स्पष्ट कर दिया कि जो गणतंत्र है, जनता का शासन जनता के द्वारा जनता के लिए होना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं आज हम देख रहे हैं कि जिस तरह से चाहे ईवीएम का खेल हो या पूंजीपतियों का खेल हो या सत्ता पर बैठे हुए जो मजबूत लोग हैं उनका खेल हो, आप देख सकते हैं कि किस तरह से आज लोकतंत्र जैसे, और मैं कहूँगी कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत, उसमें किस तरह से गणतंत्र की बात करूँ या मैं जनता की बात करूँ, किस तरह से खुलेआम उनकी धज्जियाँ उड़ाई जा रही है, उनका गला दबाया जा रहा है, उनके हक अधिकारों को छीना जा रहा है। तो आज कहीं ना कहीं जरूरत बन जाती है। खासकर मैं सोशल मीडिया के माध्यम से बताना चाहूंगी कि आज जिन महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा होनी चाहिए, आज उन महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा ना होकर बल्कि आज धर्म के आधार पर या हम कहेंगे कि जाति के आधार पर, जिस तरह से बहुत ही ये बाबा आबा साबा निकल कर आ रहे हैं, इनके आधार पर आज चर्चाएं हो रही है और पूरी की पूरी मेन मीडिया इनको कवरेज देती नजर आ रही है। तो साथ ही आपको देखना है, क्योंकि मेन मीडिया का काम वही है जो सत्ता चाहती है कि वो दिखाएं, उसमें जनता को उलझा कर रहे ताकि जनता अपने लिए अपने हक अधिकारों के लिए आवाज़ उठा ना सके। तो बने रहिएगा हमारे साथ में। और अब तक जिस भी साथी ने हमारे NB NEWS चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।